नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप सभी का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। full बॉडी वर्कआउट के लिए बहुत सारे ऐसे वर्कआउट हैं जो आप लोगों को करने चाहिए पूरे दिन भर में। अगर आप लोगों को लगता है कि आप लोग एक बिगनर हैं तो आप लोगों को कौन-कौन सी ऐसी एक्सरसाइजेस करनी चाहिए जिससे आप लोगों की full body सही हो जाए, आप लोगों के पैर ठीक हो जाएं, आप लोगों के काफ्स मसल सही हो जाएं, लोअर बैली ठीक हो जाए, अपर बैली ठीक हो जाए, एब्डोमिनल फैट रिड्यूस हो जाए, आर्मपिट फैट रिड्यूस हो जाए, शोल्डर ठीक हो जाए, चेस्ट ठीक हो जाए, यानी कि सभी ओवरऑल बॉडी जो है वो आप लोगों की ठीक हो जाए। तो इसके लिए आप लोगों को कौन से वर्कआउट करने चाहिए, आज मैं वही बात करूंगा। और ये सभी वर्कआउट्स आप लोगों के 30 सेकंड्स के रहेंगे और काउंटर आप लोगों की स्क्रीन पर रहेगा। इससे पहले आप लोगों को 10 सेकंड का रेस्ट दिया जाएगा, हर एक exercise के बीच में 10 सेकंड का रेस्ट दिया जाएगा। ये सभी वर्कआउट्स आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा किफ़ायती साबित होंगे। अगर आप लोग इन्हें करते हैं तो आप लोगों के लिए आप लोग पूरे दिन भर की जो एनर्जी है वो कायम कर सकते हैं। तो 10 मिनट 12 मिनट का ये वीडियो मैंने बनाया है टोटल, और 12 मिनट के अंदर आप लोग जो है टोटली जो है एनर्जेटिक फील करेंगे, ठीक है। तो ये सभी घर के वर्कआउट हैं। सबसे पहला वर्कआउट आप लोग बात करते हैं हम लोग, इस वर्कआउट के अंदर आप लोगों को सिर्फ साइड रोटेट होना है और ये बहुत ही अच्छी exercise है। बिगनर्स के लिए मैंने स्टार्टिंग में डाली है ये exercise ताकि सभी लोग कर सकें। इस exercise को करने के लिए सिर्फ अपने हाथ को जस्ट अपने सर के ऊपर से लेकर जाना है और उसके बाद में आप लोग देखिए इस प्रकार, ये देखिए पूरा जैसे बॉल फेंकते हैं वैसे ही आप लोग पहले हाथ को करें और उसके बाद में अपने सर के ऊपर से ले जाकर आप लोग एक पूरा हाफ सर्कल बना लें। तो ये 30 सेकंड के लिए करना है। उसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, 10 सेकंड का रेस्ट लेना है और उसके बाद में हम लोग चलेंगे दूसरे वर्कआउट की ओर और, और दूसरा वर्कआउट स्टार्ट होता है अब। अब आप लोगों को क्या करना है 30 सेकंड्स के लिए, इस exercise में आप लोग देख रहे होंगे कि महिला जंप लगाकर एक सरफेस से जस्ट ऊपर की ओर जो है वो जंप लगा रही है। तो आप लोग एक बॉक्स रख सकते हैं, अगर आप लोगों के पास ऐसी बॉल नहीं है तो आप लोग एक बॉक्स रख सकते हैं। तो इसे हम लोग बोलेंगे जंपिंग बॉक्स exercise. ये पावरफुल exercise वैसे तो होती है। तो जो लोग मोटे हैं वो क्या करेंगे, थोड़ा सा आप लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा जो है अपने धरातल से थोड़ा सा स्पेस जो है ऊपर ले लीजिए, तो इसमें आप लोगों को फ़ायदा मिलेगा। अब आप लोगों को क्या करना है, 10 सेकंड का रेस्ट ले लेना है। 10 सेकंड का रेस्ट आप लोगों को पता ही है कि आप लोगों के लिए सेफ्टी साबित हो सकता है। अब हम लोग तीसरी exercise की ओर चलते हैं। ये exercise आप लोगों की जो लोअर बॉडी फैट है उसे रिड्यूस करेगी, एक प्रकार से crunch exercise बोल सकते हैं, या हम लोग इसको हम लोग बाइस्किल crunch बोल सकते हैं, या हम लोग इसको बटरफ्लाई crunch बोल सकते हैं। तो ये डिफरेंट नेम है। इसमें आप लोगों को क्या करना है, एक पैर को जस्ट अपने पास लेकर आना है। ये पूरा बॉडी को आप लोगों को रिलीफ महसूस करवा देगा और लोअर एब्डोमिनल फैट और बॉडी फैट कब गायब हो जाएगा पता ही नहीं चलेगा।
तो ये टोटल full body workout है। साइड लव हैंडल फैट भी रिड्यूस हो जाएगा इससे आप लोगों का। 10 सेकंड के रेस्ट के बाद में हम लोग चलते हैं चौथे workout की ओर। चौथा workout जो है एक प्रकार से हम लोग कहेंगे अल्टरनेटिव लेग रेज लंजेस है और ये फॉरवर्ड लंजेस आप लोगों का exercise है। इसमें आप लोगों को क्या करना है, तो आप लोगों को लंजेस करना है और वो भी 30 सेकंड के लिए। लंजेस जो है वो आप लोगों के पैरों का workout है, अगर आप लोग ध्यान से देखें glutes का workout है। तो यहाँ पर हम लोगों ने बहुत से वर्कआउट्स देखे हैं जो पैरों के हैं, glute muscles के हैं। तो अब हम लोग ले लेते हैं थोड़ा सा रेस्ट। 10 सेकंड का रेस्ट है, लेकिन 10 सेकंड के बाद आप लोगों को मिलेगा ट्राइसेप्स, यानी कि आप लोगों के हाथों का workout. साथ ही आप लोग जो हैं अपने शोल्डर का भी workout इसमें शामिल कर सकते हैं। तो हाथों का जो है शोल्डर और आप लोगों के बाइसेप्स और ट्राइसेप्स muscles को lean बनाने का काम ये exercise करती है, जिसे हम लोग ट्राइसेप्स डिप्स exercise बोलते हैं। इस exercise में अगर आप लोग देखें तो महिला का जो फिगर मेंटेन हुआ है वो आप लोग भी बना सकते हैं अगर आप लोग exercise करते हैं तो। तो अगर आप लोग डिफरेंट टाइप्स के जो home workout ultimate health and home remedies पे बताए जाते हैं, अगर वो exercise करते हैं तो आप लोगों को फ़ायदा मिलेगा। तो यहाँ पर हाथों का workout कंप्लीट हो जाता है, पैरों का workout हो गया, काफ्स muscles का workout हो गया, हाथों का workout हो गया, शोल्डर का workout हो गया। अब बात करते हैं हम लोग मैन कोर muscles यानी कि पेट की muscles के लिए। पेट की muscles के लिए crunch से बेहतरीन workout आप लोग, सॉरी plank से बेहतरीन workout आप लोग कहीं नहीं मिलेगा आप लोगों को। तो छठा workout हम लोग स्टार्ट करते हैं plank से। plank बेसिकली आप लोगों की कोर muscles को एंगेज रखता है और आप लोगों की जो बेली फैट है उसे रिड्यूस करने में हेल्प करता है। plank को करते समय आप लोगों की स्पाइन सीधी रहनी चाहिए, निगाहें सामने रहनी चाहिए और दोनों हाथ आपस में बाइंड रहने चाहिए। लेकिन एक बात ध्यान में रखिएगा, plank को आप लोगों को होल्ड ज़्यादा से ज़्यादा समय तक तीस सेकंड तक आप लोगों को होल्ड करके रखना होगा। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट workout की। नेक्स्ट workout है आप लोगों का और वो भी है जंपिंग जैक्स। जंपिंग जैक्स के बारे में तो आप लोग जानते ही हैं। तो यहाँ पर आप लोगों का पेट का workout भी हो गया, जांघों का workout हो गया, glutes का workout हो गया। अब बात करते हैं हम लोग कार्डियो वर्कआउट्स की। कार्डियो workout में जंपिंग जैक्स बहुत ही अहम भूमिका जो है वो निभाता है, क्योंकि टोटल बॉडी का फैट रिड्यूस करने में भी जंपिंग जैक्स बहुत अधिक है। और जब आप जंपिंग जैक्स को करते हैं तो कार्डियो जो है वो मजबूत होता है। तो 30 सेकंड्स के लिए आप लोग का जंपिंग जैक्स exercise कर सकते हैं, जिससे आप लोगों का कार्डियो मजबूत हो जाता है। तो कार्डियो को मजबूत करने के लिए जंपिंग जैक्स आप लोग कर सकते हैं 30 सेकंड्स के लिए। अब ले लेते हैं हम लोग रेस्ट, और 10 सेकंड के रेस्ट के बाद आप लोगों का स्टार्ट हो जाता है अपर बेली फैट के लिए।
तो यहाँ पर टाइम अप हो गया है और यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है अपर बेली को रिड्यूस करने के लिए workout. और ये ध्यान रखिएगा आप लोग, मैं आप लोगों को बता देता हूँ, आप लोगों ने बेली फैट को रिड्यूस किया, लोअर बेली को रिड्यूस किया, आप लोगों ने thighs muscles के लिए workout किया। अब आप लोगों का है अपर बेली workout, यानी अपर बेली पर जब पेट फूला फूला रहता है और आप लोगों को करना है ऐसी exercise जिससे आप लोगों को ये रिड्यूस हो जाए, तो ये exercise आप लोग कर सकते हैं जिसे हम लोग वी अप crunch बोलते हैं। वी अप crunch करने से आप लोगों का अपर बेली जो है, एक्स्ट्रा बेली फैट जो है अपर बेली पर जमा हुआ वो जल्दी ही गायब हो जाता है। तो यहाँ पर अपर बेली का workout हो गया है। अब ले लेते हैं 10 सेकंड का रेस्ट और 10 सेकंड के रेस्ट के बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट workout पर, जिसका नाम है side plank crunch. Side plank crunch अगर आप लोग देखें तो ये एक प्रकार से टफ exercise आप लोगों की मानी जाएगी, लेकिन ये एक एक्सटर्नल ऑब्लिक्स यानी कि आप लोगों की जो लव हैंडल फैट है उससे एक्स्ट्रा लव हैंडल फैट, या हम लोग कहें टायर्स या हम लोग कहें back फैट, तो उसको रिड्यूस करने में आप लोगों की बहुत अधिक रोल जो है ये workout निभाता है। तो ये workout जो है आप लोग कर सकते हैं 30 सेकंड्स के लिए और 30 सेकंड्स में आप लोगों को फ़ायदा मिलेगा कि आप लोगों की कमर जो है वो पतली हो जाएगी और आप लोगों को एक अच्छी शेप मिल जाएगी। अब हम लोग बात कर लेते हैं नेक्स्ट workout की, यानी कि आप लोगों की thighs muscles के workout के लिए, और कॉम्बो पैक मिल जाता है आप लोगों की बेली फैट को रिड्यूस करने में। तो ये workout भी आप लोगों को फ़ायदा देगा आप लोगों की thighs muscles पर जमा हुए फैट को रिड्यूस करने में, thighs muscles को lean बनाने में और आप लोगों का पेट का जो आफरा है वो रिड्यूस करने में। पेट का आफरा बहुत सारे लोगों को होता है, जब इंटेस्टाइन कमज़ोर होने लगती हैं, खाना पचने नहीं लगता है, तो आप लोगों का खाना जमा जो है वो सड़ने लगता है और उससे पेट की गैस बनने लगती है। तो ये workout आप लोगों को हेल्प कर सकता है अगर आप लोग पेट की गैस को बाहर निकालना चाहते हैं तो। 30 सेकंड्स के लिए आप लोग ये workout कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट workout की। नेक्स्ट workout पर जाने से पहले हम लोग 10 सेकंड का रेस्ट लेंगे और इसमें इसके बाद में आप लोगों को करना है लेटरल लंजेस, और वो भी आप लोगों को करना है विदाउट स्टॉपिंग लेटरल लंजेस, यानी कि आप लोगों को इसमें जब आप लोग एक पैर पर बैठते हैं तो दूसरे पैर पर आप लोगों को इस प्रकार बैठना है। तो ये 11वें नंबर की exercise है जो आप लोगों को लेटरल लंजेस के रूप में करनी है। इस प्रकार की exercise जो है बेहतरीन रिजल्ट्स आप लोगों को दे सकती है, खासकर वाइडर आप लोगों की जो लोअर बॉडी है उसे वाइडर करने में, और साथ ही आप लोगों की जांघों के निचले भाग पर जमा हुए चर्बी, एक्स्ट्रा चर्बी को रिड्यूस करने में। तो स्ट्रेट करती है आप लोगों के ये पैर की जो जांघों की जो muscles है उसे स्ट्रेट करती है। अब हम लोग बात करते हैं हमारे इंटेस्टाइन को मजबूत करने में ब्रिजेस का बहुत बड़ा रोल है। तो ये जो exercise है जो अभी स्टार्ट होने वाली है, ये exercise आप लोगों को पावर देती है इन इंटेस्टाइन muscles को मजबूत बनाने में।
जब आप लोग आ, सोफे का सहारा लेकर ब्रिज exercise करते हैं तो आप लोग ये भी कह सकते हैं कि आप लोग लोअर back फैट जो है उसको रिड्यूस करने में आप लोगों को हेल्प मिलती है। खासकर आप लोग जब वेट लगाकर ब्रिजेस exercise करते हैं तो आप लोग ग्लूट्स का exercise कर लेते हैं, तो बहुत सारे लोगों को ग्लूट्स में पेन होता है या हम लोग कहें हिप्स में पेन होता है, तो ये रिड्यूस हो सकता है। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट workout की, और ये है आप लोगों की रेक्टस एब्डोमेन यानी कि लोअर बॉडी फैट के लिए, यानी कि लोअर बेली फैट को रिड्यूस करने में ये हेल्प कर सकता है। तो 10 सेकंड के रेस्ट के बाद हम लोग workout स्टार्ट करते हैं। नी टक क्रंचेस बहुत अच्छा crunch है, अगर आप लोग इसे करेंगे तो आप लोगों का जो लोअर बेली है, हैंगिंग बेली है, वो रिड्यूस हो सकता है। एक प्रकार से हम लोग कहें पावर बम exercise है। इसमें आप लोगों के दोनों पैर जब चिपके हुए रहते हैं और हवा में रहते हैं तो आप लोगों की जो वाइब्रेशन है पेट की वो स्टार्ट हो जाती है। इसका मतलब है पेट की जो muscles है वो इंगेज रहना स्टार्ट हो गई हैं और पेट जल्दी ही एक्स्ट्रा चर्बी को लॉस करने वाला है। तो ये बहुत ही अच्छा workout है जिसे आप लोगों को करना है। अब हम लोग फिर से कार्डियो exercise पर आ जाते हैं। कार्डियो के लिए आप लोगों को खड़े रहकर दौड़ना होता है, तो ये बहुत ही अच्छा workout है अगर आप लोग इसे करेंगे तो। बहुत सारे लोग बाहर जाकर workout करते हैं दौड़ने का, आप लोग खड़े खड़े रहकर भी दौड़ सकते हैं। तो चौदहवीं workout के अंदर हम लोग जो बात कर रहे हैं वो है रनिंग की, यानी कि जॉगिंग की। तो इसके लिए आप लोगों को बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग खड़े खड़े रहकर भी दौड़ सकते हैं और ये आप लोगों के कार्डियो को पावरफुल बनाने में आप, आप लोगों की हेल्प करता है। आप लोगों को पता है कि टोटल बॉडी फैट कब रिड्यूस होता है, जब कैलोरीज रिड्यूस होने लगती हैं, लीवर में जमा हुआ फैट जो है वो जमा होने, जो रिड्यूस होने लगता है, या हम लोग कहें जो ग्लाइकोजन है वो कम होने लगता है। अब हम लोग बात करते हैं फिर से लेकर आए हैं हम लोगों आप लोगों के लिए jumping jacks. Jumping jacks basically इसलिए मैंने डबल टाइम डाला है इसमें क्योंकि जंपिंग जैक्स जो है वो एक पावरफुल exercise है और अगर हम लोग इसके फ़ायदे काउंट करवाना चाहें तो बहुत सारे फ़ायदे जो है वो जंपिंग जैक्स से होते हैं। अगर हम लोग जंपिंग जैक्स के फ़ायदे देखें तो कार्डियोवैस्कुलर fitness देता है, कैलोरी बर्निंग करता है, वेट लॉस के लिए है, इंप्रूव कोऑर्डिनेशन एंड बैलेंस बढ़ाता है, इंक्रीज muscles स्ट्रेंथ बढ़ाता है, convenience jumping jacks require to equipment can be done anywhere making them a convenient and access from the exercise, stress relief करता है, लो इम्पैक्ट exercise है, तो आप लोग इसे कर सकते हैं। नेक्स्ट workout पर जाने से पहले हम लोग ले लेते हैं 10 सेकंड का रेस्ट और इसके बाद में हम लोग करते हैं लंजेस exercise, लेकिन ये आप लोगों को साइड में आप लोगों को रोटेट होना है। एक प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि सोलवा workout है, लेकिन ये आप लोगों के लिए क्यों डाला है, ताकि आप लोगों को एक बॉडी शेप अच्छा मिले। बॉडी शेप का मतलब होता है आप लोग जो हैं इस इसमें डिफरेंट टाइप्स के workout है, आप लोग देख सकते हैं। इसमें अपना लंजेस जो है इस प्रकार करना है कि दोनों हाथ जो है घुटने पर रखना है, उसके बाद में हिप्स जो है वो बाहर की ओर निकालना है। तो एक प्रकार से वाइडर हिप्स बनाने में ये आप लोगों की हेल्प करता है ये exercise, ठीक ठीक है। इसके बाद में हम लोग चलते हैं नेक्स्ट workout पर। नेक्स्ट workout पर जाने से पहले आप लोग जो है 10 सेकंड का रेस्ट ले सकते हैं और उसमें देख सकते हैं कि नेक्स्ट workout कौन सा होने वाला है।
इस प्रकार की exercise cross over toe touches होती है। अगर आप लोग देखें तो ये इस प्रकार से मिडल पोजीशन पर आप लोगों को टच करना है और एक प्रकार से आप लोग कह सकते हैं कि ये exercise जो है आप लोगों की जांघों की muscles के लिए है, या हम लोग कहें आप लोगों के हिप्स muscles के लिए है, या हम लोग कहें आप लोगों की जो लव हैंडल फैट को रिड्यूस करने में भी आप लोगों की हेल्प कर सकता है। तो ये बम्पर ऑफर है आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग जो हैं ऐसी exercise करके अपने आप को फिट रख सकें। तो fitness अगर अब बनानी है तो लो इम्पैक्ट exercise बहुत अधिक हेल्प कर सकती हैं। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट workout पर। नेक्स्ट workout पर जाने से पहले 10 सेकंड का रेस्ट है। 10 सेकंड के रेस्ट के बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट workout यानी कि squat exercise. ये बेहतरीन workout माना जाता है। squat के बहुत सारे फायदे हैं। अगर हम लोग देखें तो आप लोगों की जो muscles की तो टोन होती है, increase muscles strength and tone, improve athlete performance बढ़ाने के लिए भी होता है, बेटर बैलेंस एंड स्टेबिलिटी लाने के लिए भी इसका फ़ायदा किया जा सकता है, इंक्रीज बोन डेंसिटी भी में भी आप लोगों की हेल्प करता है, इम्प्रूव्ड पोस्चर में भी आप लोगों की हेल्प करता है, इंक्रीज फ्लेक्सिबिलिटी में भी आप लोगों की मदद करता है, वेट लॉस के अंदर भी हेल्प करता है। लो इम्पैक्ट squat और लो इम्पैक्ट exercise है, कन्वीनियंस exercise है, तो आप लोग जो है इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, आप लोग इसे कर सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट workout पर। नेक्स्ट workout है आप लोगों के लिए एक प्रकार से squat है, लेकिन साथ में आप लोगों के लिए jump with back in plank position भी है। तो ये एक exercise है जिसे आप लोग कर सकते हैं और इसे हम लोग बर्पी भी बोल सकते हैं। ये workout आप लोगों को कैसे लगे मुझे ज़रूर बताइएगा। 12 मिनट के workout है, इसे आप लोग कर सकते हैं और फ़ायदा ले सकते हैं, खासकर वो लोग जो कि बिगनर हैं और साथ ही वो लोग जो इंटरमीडिएट हैं। तो, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक अच्छे से नए वीडियो के साथ। धन्यवाद। लेकिन।